12 के बाद नागेंदर कुमार कई आम युवाओं की तरह एक फैक्टरी में काम करने चला गया। घर से दूर बद्धी में नागेंदर नोकरी करता था। लेकिन जब कोरोना आया तो नागेंदर की नोकरी चली गई। घर आया तो जमापूजी इतनी नहीं थी कि घर बैठकर अ बारे में सोचा जब मुर्गी पालन के बारे में पता किया तो पता चला कि इसके लिए पशुपालन विभाग द्वारा 15 दिन का निशुल्क प्रशिक्षन दिया जाता है शैड बनाने के लिए एक लाग चुवालीस हजार की राशी भी मिलती है तीन चरणों में एक एक हजार चुजे और 20 कुइंटला हार भी दिया जाता है नागेंद्र कुमान ने इस योजना का पूरा लाब उठाया और अब मुर्गी पालन से वो एक साल में 4 लाख से अधिक रुपए की कमाई करते हैं उन्होंने हिमाचल के बाकी इवाउं से भी आववान किया कि वो भी सरकार क की जन कल्यानकारी योजनाओं का लाब उठाएं और स्वरजगार की तरफ अपने कदम बढ़ाएं इसके अलावा पधर के और भी कई लोग अब मुर्गी पालन की तरफ अपने कदम बढ़ा चुके हैं ग्वाली गाउं के ही ग्यानचंद ठाकुर भी सालाना दो लाख तक क की आमदनी अर्जित कर रहे हैं मुर्गी पालन करने वाले नागेंद्र और अन्य क्या कुछ कहते हैं वो भी आप सुनिये मैं नागेंद्र कुमार गाउंच महा पद्र का निवासी हूँ मुझे हिम कुकर्ट योजना के तहत पसु पालन विभाग नाचल व्रदेश की और स पंद्रा दिन की प्रिक्सर्ण चौंत्रे में दिया गया यह मैंने काम इस काम से मुझे सालाना तीन चार लाकी आमदानी अस्थानी से हो रही है जिससे अपने प्रिवार का पालन पोशन अच्छे से हो रहा है इसके लिए मैं महाचल सरकार का बहुत बहुत धन्यवाद करत हुँ जो इसके में सरकार ने विरोजगार भायों के लिए चलाई हुए है मैं ग्यावजन ठाक्व ग्रामपचाद ग्वाडी गांपुंद्र पद्र का निवासी हूं हमें जो है कोकोटे युजना आई पीपी के तहत ग्याइलर युजना मुझे जो है पशुपाल्म की भा अधिक्शन हमें चौंद्राई में उसका भी मिला तो उसके रिसाफ से जो है अब हमें यह काम ने जो है दो जारी की भाई में स्टार्ट किया और उसमें बढ़िया मुनाफ़ मिल रहा है सरकार प्रदान कर रही है स्रोजवार स्रिजन करने के लिए एक महतपून युजना है और इन युजनाओं में आई पीपी ब्रॉलर के हमारे पास पदर में डॉक्टर दीपर गुर्मा वरिस पशुचेश साधिकारी पदर हॉस्पिटल में करे रहत हूं और किसानों के प्रतेग परिवार को पचास से सो चूजे जो है वो बिवाग द्वारा दिये जाते हैं और ये जो इसकी अनुमानित जो लागत होती है वो तगरीवन 31 से लेके जो है 40 रुपे तक परती चूज़ा होती है उसकी अमर के हिसाब से ये पशुपालुकों को वितरती जाती है आंगनवाणी कुकट परिवजना जो है वो रोजगार स्रिजन के लिए एवं फूड सेक्यूर्टी जो है फार्मर कर जो न्यूट्रिशनल स्टेटस है उसको इप्रूफ करने के लिए बहुत अच्छी स्कीम है इसके अलावा एक लो इंपुट टेक्नालोजी में आई ब्र ब्रॉइलर स्कीम है तो ब्रॉइलर चूजे जो है वो फार्मर को डिल्सो डिल्सो के बैच में चार बात दिये जाते हैं